कि नमस्कार तभी को स्वागत है आपका एंपेटर 247 के ऑफीसियल यूटूब चेनल पर तो बताए कैसे वाप लोग आज हम इस क्लास में एंडोक्राइन सिस्टम के कुश्चन को सॉल्ब करने वाले हैं और यह है इसका पहला भाग है है ना इसके मैं आपको तीन भाग कराऊ हूंगा और तीनों भागों में मैं आपको एंडोक्राइन सिस्टम याद करवा दोंगो पूरा जिससा कि मैं आपको कहता हूं कि मैं इस तरीके से आपको पढ़ाऊंगा और पढ़ाता ही हूं कि कुश्चन के साथ आपको त्योरी याद कर दोंगा और यदि कुश्चन के सा आपने थोरी याद करना सीख लिया तो फिर आपकी थोरी इतने बहत्रीन तरीके से रिवाइज होती है कि आप चाहकर भी उसे भूल नहीं पाती हो है ना सभी को मेरा राम-राम राधे राधे गूड इवनिंग है ना चलो फिर क्लास को करते स्टार्ट अब देखो दोस्त मेरे अब ज्यादा राम-राम करने से कोई मतलब नहीं है इसे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप अड़ा की एप्लीकेसिन को डाउनलोड कर सकते हूं दी गई ही लिंक क्यूंकि आसमें आपको यह सारी चीज़े उसमें प्राप्त होती है करेंट अफिर मिलता है डेल कई काम इसले तो आपको दिखा रहा हूं चलो फिर आगे चलते अब देखो कि आपके स्थिक्षकों की किलास कब-कब होती है सुँभर 9 बजे लेती है196 गेकर आते हैं राज शर 9 बजे संदीब चोहांसर मैच्ष लेकल कर आते हैं और 10 और आइलो सभी को ना तो आपका लाव होने वाला है ला तो मेरी को मजाने वाला है अप दोस्त यह कॉंस्टेवल का जो बेच है ना पांच जुलाई से प्रारंब हो चुका है इसकी प्रमक विसेश्था आप देख पारे होंगे 210 घंटे लाइव क्लास मिलेगे आपको रेकोड़ेट वीडियो एवलेवल रहेंगे तो आप जाकर उसे देख भी सकते हो है ना हटने वाली नहीं है और बड़ा तगड़ा वैच है जाके आप इसे पर्चिस करो बहुत मज़ाएगा आपको अब चलो हम करते कुश्चन को सॉल्व ए रहा आपका आज का पहला कुश्चन को पढ़ने के पस्चात ही आंसर देना मैं इस कुश्चन को समझाऊंगा आप आंसर दे के माता पीता दोनों के किसी के द्वारा नहीं देख लेते थोड़ा स्पिचर को समझने के लिए आपको यह पता होना चाहिए कि सर माता में कौन से गुर्ण सुत्र पाए जाते पिता में कौन से गुर्ण सुत्र पाए जाते हैं यानि कि आपको मेल एंड फीमेल इन दोनों होता क्या है होता यह है कि जब मेल का वाई क्रोमोजों यानि की वाई गुण सूत्र फीमेल के दोनों एक्स में से किसी एक वी एक्स गुण सूत्र के साथ जोड़ जाता है जब मेल का वाई गुण सूत्र फीमेल के दोनों एक्स में से किसी एक X के साथ जॉड जाता है तो वहां पर पैदा होते हैं लड़की ओन पैदा होते हैं मेल डूुरक के सथ जुड जाए तो पैदा होती है लड़किया ओन रुड़किए अब में ने आपसे कहा कि सर आप यह जो लड़का और लड़की इन दो सब्द का इस्तिमाल करते हूं तो यह लड़का और लड़की बास्तों में है क्या यह लड़का और लड़की बास्तों में दोनों के दोनों सेक्स कहलाते हैं अब आपका विसर्ट सेक्स किया जाता है कहलाते क्या है भाई मेरे सेक्स को हिंदी में लिंग कहा जाता है और हमारे कई सारे ऐसे मित्र हैं जो कि इसे लिंग को पैने से समझते हैं सिस्ने समझते हैं सिस्ने समभो करने के समय काम आता है जो कि पूर्स में पाया जाता है लिंग का मतलब होता है आप पूरो सो के छे иях घ्रिकट को बुक करते हो कहीं पर भी जाने के लिए तो एक उफ्षेन आता लिंग और नीचे लिखा हो हो कि हम मेल है कि फीमिल है हाई ना ठीक है अब देखो मैंने आप से कहा कि इन दोनों के गुनसूत्र में से आप इतनी बात तो समझ गया और कमेंट मैंसर देने भी लगे हो की सही अंसर क्या है अम मैंने आप सिवात सब्सक्राइब करते हैं कृषिया पुरश गुनसूत्र को फूच्र kahvy कहा जाता है लेक्षाइब हुआने कर दोड़ने बसक्राइब पूर्श को फूर्श कुस्ट को सकंप आ Ergebnis कर में बसक्राइब से लिंग निर्धारन गुलसूत्र सूत्र कहा जाता है। भी सब्सक्राइर निर्धारन पनती जाता है हाओ जाता है को इतनी बात तो हुई आपकी इस पस्त कि बच्चों का लिंग है फादर्स के गुंस्तूत्र के दुबारा निर्धारित किया जाता है की लड़का पैदा होगा की लड़की पैदा होगी आए ना ठीक है आपको आपके कुश्चन का जवाब मिलगा हाँ भाई सभी का अंसर सही अप सही अप सही अंसर दे रहे हो पहल गलत करेगा अपने जीवन में यानि कि उसने कुश्चन गलत किया है तो उसकी मानसिक इस्थिती ही खराब होगी बागी वह चाहकर भी कुश्चन गलत नहीं कर पाएगा आपको पता है हाए ना देखो कुश्चन नमर तीसरा इस्त्रियों की नस्बंदी को क्या कहा जाता है देखो मैं आपको यह दोनों टर्म समझा देता हूं एक होता है बैसेक्टोमी एक होता है टूबक्टोमी वैसेक्टोमी में पुरसों की नस्बंदी की जाती है पुरोस नस्बंदी पुरोस से नस्बंदी अब आपको को सरी नस्बंदी होता क्या है भाई मेरे नस्बंदी म उससे ट्यूब को काट दिया जाता है जिसे ट्यूब से इस पर्म का फिलो होता है सुक्राणू का आगे क्यों आगमान होता है यानि कि सुक्राणू फेर नहीं आ पाते हैं है न एक उतार ट्यूवेक टॉमी ट्यूवेक टॉमी में महीला की नसबंदी की जाती है किसकी महीला जाते हैं और महिलय नस्वांदी को आपने क्या कहा टूवरक voulez टूमि कई और पूचए के नस्वांदी को क्या कहा जाता है बड़ा सफ Once in the Output नहीं था मेरे ख्याल से औरन आप लोगों बसग्सम कोई साथ distorted लाक है नहीं कि अडलो कि नस्वांदी को क्या कहा जाता प्रतों-प्रेशिसू का नाम था लूिस क्या थलीज प्रतों-प्र स्परक्नली सिसू का नाम था लूईस अच्छा मेमनियो सलेंटो सिस एक तरीका है जो बताता है बताओ इसका जाओ में आपसे चाहूंगा एमनियो आप सब गलत आंसर दे जा रहे हो दो चाल लोगों का ही सई आंसर है हाकिकत में इसका आंसर देखो आपकी बास्ताओं में इसका आंसर क्या होता है ना कि देखो भाई, जो इमनियोसेंटोसिस है यह ब्रून के लिंग को पता कर लेता है, अब ब्रून है पता किया होता है, आपको पता देता हूँ भ्रून क्या होता है, थोड़ा सा समझने का प्रयास कीजिये का मैंने आपसे कहा कि आप biology में किसकी study करते हूं भाई मेरे यह है तो आपको पता होना चाहिए मेरे ख्याल से आप biology में अध्यन करते हो living body का किसका living body का आप biology में अध्यन करते हो सजी उसरीड का और इस living body की basic unit क्या होती है इसकी basic unit होती है से अ अच्छा यदि सर हमें एक new living body का formation करना है किसका new living body का यानि की नई सजीः शरीड का निर्मार करना है तो नई सजीः शरीड के निर्मार के लिए आपको करना पड़ेगा reproduction क्या करना पड़ेगा reproduction करना पड़ेगा i यानि कि आपको प्रजनन करना पड़ेगा और प्रजनन करने के लिए आवस्चक्ता होती है प्रजनन कोशिकाओं की इसकी आवस्चक्ता होती है प्रजनन करने के लिए प्रजनन कोशिकाओं की आवस्चक्ता होती है रीप्रोडक्टिव सेल की रिक्वर्मेंट होती है यानि क प्रजिनन कोशिका की आवश्रक्त होती है प्रजिनन कोशिकाओं की आवश्रक्त होती है अब यह प्रजिनन कोशिकाओं की आवश्रक्त होती है अब यह प्रजिनन कोशिका मेल एंड फीमेल में अलग लग पाई जाती है अच्छा मेल में कौन सी रीप्रोडक्टिव सेल जाती प्रजिनन कुशी का पाई जाती ओबम जिसे आप कहती अंडानू अब होता क्या है जैसे ही फर्टिलाइजिसन होता है जैसे ही निसीचन होता है निसीचन के पस्चात करtones जाते हैं अच्छा पस्चात होने के पहले में पहले की बात करोंगा निसीच पन and और वं का मिंख यह दोना मिल जाते ही यह संपर्ण ओर बंफ आपस में मिल गई तो यह दोना मिलकर किसका समय करते हे यह इस घा निरमाल करते हैं ब्क蛇ड और इस mail से आगे चल कर formation होता है embryo का, बुरूड का यह जाइगुट का एक कुशिका है इस embryo में एक से अधिक कुशिका है पाई जाती है embryo का formation होता है, बुरूड का formation होता है अब बताओ भाई, आप कुशिका कोई देखकर है तो नहीं बता पाओगे न कि उसका लिंग क्या है और पुरू से लिंग है कि इस्त्री लिंग है, वह मेल है कि फीमिल है, और यह जो एम्नियो सेंटोसिस है इसके द्वारा आप इसे बूरूड से embryo से यह डिसाइड कर पाते हो कि 9 महीने बाद कौन पैदा होगा यह ऐसी चलो, देखो, नेक्स कूश्चन मनुष्ट के सरीर में पाई जाने वाली कौन सी ग्रंथी बाहनी बिहीन होती है पहले आप इसको समझने का परियास करोगी कुश्चन ने आप से क्या कहा है आप पहले कुश्चन की भासा को समझो बाद में इसका जबाब दो तो ही आपको इसका फल प्राप्त होगा अन्यता आपको फल प्राप्त नहीं होगा देखना ज़रा द्हान से हैं न देखो भाई बाहनी बाहनी को कहा जाता है डक्ट क्या कहा जाता है डक्ट कहा जाता है और इसी डक्त को आप हिंदी में कहते हूं नली का कहते हूं अब देखो दोस्त मनुस्त के सरीर में पाई जाने वाली कौन सी ग्रंथी बाहिनी भीहीन होती है यानि कि कौन सी ग्रंथी डक्त लेस होती है नली का भीहीन होती है जिसमें पाई नहीं पाई जाती है अब मैं आप आपको बता दूँ आपके सरीर में जो ग्रंथियां है ना वह ग्रंथियां तीन प्रकार की होती हैं कितने प्रकार की तीन प्रकार की यादि आप दो प्रकार को समझ जाओगे ना तो आपका काम पूरा हो जाएगा है ना आपका काम पूरा हो जाएगा एक होती है एक्जो क्राइन गिलेंड को आप कहते हो बही इस्त्रावी ग्रंथी क्या कहते हूं बही इस्त्रावी ग्रंथी कहते हूं दूसरी होती है एंडो क्राइन गिलेंड दूसरी कोई से होती है एंडो क्राइन गिलेंड और इस एंडो क्राइन गिलेंड को आप कहते हो अंत्रावी ग्रंथी क्या कहते हूं अंत्रावी ग्रंथी कहते हूं और तीसरी होती है मिक्स्ट ग्रंथी जिसे आप कहते हूं मिस्ट ग्रंथी कोई से होती है जिसे आप कहते हूं मिस्ट ग्रंथी जिसे आप क्या कहते हूं मिस्ट ग्रंथी कहते हूं कहते हूं कहते हूं यह तीन होती है एक कितनी होती है यह तीन होती है ठेक है अच्छा अब देखो दोस्त यह एक्जोक्राइंड है यह निकालती है जूस को यह फिर एंजाइम को यह फिर दोनों को भी निकाल सकती है यह फिर दोनों को भी पहुँच पाते हैं यह पहुँच पाते हैं बाई डक्ट किसके दौरा बाई डक्ट यह पतली पतली पाइप के दौरा एक इस्थान से दूसरे इस्थान तक पहुँच पाते हैं इसलिए इस एक्जुक्रैन गिलेंड को डक्ट गिलेंड भी कहा जाता है क्या कहा जाता है डक है चलो इतनी बाद समझ में आती ही सर अब आगे देखो एंडोक्राइन ग्लेंट एंडोक्राइन यानिकी अन्ता इस्त्रावी और एंडोक्राइन ग्लेंड किसको निकालती है मेरे ख्याल से सभी को पता है यह निकालती है हार्मोन को यह किसको निकालती है यह निकालती है हार हर्मोन को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचने के लिए डक्ट की रिक्वार्मेंट नहीं होती है यह हॉर्मोन ब्लड में घुल जाता है क्योंकि ब्लड आपकी बोडी में प्रतिक जगह पर सर्कुलेट होता है ब्लड आया हॉर्मोन निकला घुल गया ब्लड में और ब्लड के साथ एक इस्थान से दूसरे इस्थान तक हो जाता है यानि कि इसको डक्ट की रिक्वार्मेंट नहीं होती है इसलिए एंडोक्राइन गिलेंड को कहा जाता है डक्ट लेस गिलेंड कहा जाता है नली का बिहीन गरंती कहा जाता है नली का विहीन ग्रंथी कहा जाता है क्या कहा जाता है नली का विहीन ग्रंथी कहा जाता है अब यही कुश्चन आप से पूचा गया है कुश्चन क्या पूचा गया है मनुश्च के सरीर में पाई जाने वाली कौन सी ग्रंथी बाहनी विहीन है यानि कि जिसमें डक्ट नहीं पाई जाती है एंडोक्राण गिलेंड अंतार इस्तरावी ग्रंथी कैसे होती है बाहनी बहीन होती है आप सभी को भी मेरे बताए है न तो मेरे ख्याल से अब यह कुश्चन आपका गलात है नहीं होगा अब चलते हैं हम आगे की उड़ा करें देँटन को बताओ कोन iemand दर्फीकित कर लोगे शोल्चक्रावन को कहते हैं हु हु आदम को अ कि द्णडलेश्य ग्लेंड है उन्हें क्या कहा जाता है एंड़ियं सत्रह्पी ग्रंथीं अभी में आपको बताए एंडौक्राइण गिलेंड कहा जाता है उन्हें कहा जाता हैं अन्तह सतरावी ग्रण थी हुँ कैश्भन ही हमाँ लेकिन हमों के वारे में आप तीन-चार कुछन याद रखें याद रखें पाहला पूछता है कि हमोन किसके होते हैं । यह बने होते प्रोटीन के कि हो मैं कि यानि कि हर्म उख्योत नहों इंट सनल्च Martin होती है तो फ्रक्षर होती है ठॉंस होती है है हाई ना अच्छा होर्मोन एक केमिकल मेसेंजर भी होते हैं यानि कि रासानिक संदेश बाहक होते हैं क्या होते हैं केमिकल मेसेंजर रासाइन एक संदेश बाहक होते हैं यह क्या होते हैं केमिकल मेसेंजर होते हैं रासानिक संदेश बाहक होते हैं है न अब देखो दोस्त हॉर्मोन की सबसे पहले खोज किसने की हॉर्मोन की सबसे पहले खोज किसने की हॉर्मोन की खोज ए ह स्टारलिंग ने की किसने की ए एच स्टारलिंग ने और ए एच स्टारलिंग ने सबसे पहले कौन से हार्मोन को खूजा सबसे पहले कौन से हार्मोन को खूजा सबसे पहले कौन से हार्मोन को खूजा इच स्टारलिंग ने सबसे पहले सेक्रेटिन नमक हार्मोन को खूजा कौन से हार्मोन को सेक्रेटिन हार्मोन को है ना इस बात को याद रखिएगा इसने सबसे पहले सेक्रेटिन हार्मन को खुजा तो सबसे पहले कुन सा हार्मन खुजा गया था सेक्रेटिन हार्मन खुजा गया था किसने खुजा था इज इच स्टारलें ने कर जाता हॉर्मॉन किस बने होते है य Αं शंदिस बाहा की भी होते हैँ चाहर्मोन सदस्द का यर्थ क्या होता है यदि यह पूच लेगा तो फेर दिक्कत में खड़े हो जाओके होर्मोन सद्द का अर्थ होता है टू एक्साइट तू एक्साइट यानि कि उत्तेजित करने वाला पदार्थ उत्तेजित करने वाला पदार्थ उत्तेजित करने वाले पदार्थ को कहा जाता है हार्मोन है न लो भाई यह रहा आपका हार्मोन आप चलते आगे स्क्रीन सोट ले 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 ने इसका स्क्रीन सोट ले लो फटा फट फिर आगे क्यों चला जाए कि ये रहा क्का Qeic上ï-9 इसका जबाब बताओ के निमनकी से कौन अनता स्सथ्रावी ग्रन्थी नहीं है देखो पहले आपको यह पता होना चाहिए कि कौन कौन सी होती है सबसे पहले हाइपो थेलेमस क्या है हाइपो थेलेमस यह है एक अन्ता इस तरह भी गरंथी होती है दूसरी पिट्यूटरी तीसरी पिट्यूटरी के बाद तीसरी होती है पीनियल बोडी ग्लेंड पीनियल बोडी ग्लेंड जिसे आप कहते हो पीनियल खाय गरंथी चोथी होती है पीनियल बोड़ी गलेंड के बाद थाईरोईड गलेंड कौनसी थाईरोईड गलेंड पाच भी होती है पेरा थाईरोईड गलेंड पाच भी कौनसी होती है पेरा थाईरोईड गलेंड होती है चट भी होती है चट भी होते पैरा थारेड के बाद नीचे जैसे आओ गया आप गले से तो आपको मिलेगी अड्रीनल ग्लेंड उनसी अड्रीनल ग्लेंड अड्रीनल ग्लेंड के बाद आपको मिलेगी थाइमस ग्लेंड उनसी थाइमस ग्लेंड थाइमस ग्लेंड के बाद एक होती है गौनेट्स ग्लेंड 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 एक दो तेन चार पांच छे साथ आठ एक और ते गौनेट्स ग्लेंड समझे मेरी बात और एक और लिखो क्योंकि यह टूटल नहीं होती है एक और लिखो पैंक्रियूटिक ग्लेंड अगनाशी ग्लेंड ग्लेंड जसी कहा जाता है अगनाशीक ग्लेंड दिन और याद रखना यह अगनाशीक ग्रंथी एक मिस्त्रत ग्रंथी भी होती है कुंसी मिस्त्रत क्रंथी हमारे सरीर में एक मात्र पाई जाने वाली मिस्त्रत ग्रंथी का नाम बताए मिक्ष्ट ग्लेंड का नाम बताए पैंक्रेटिक ग्लेंड और यह एक एंडोक्रेंड ग्लेंड भी होती है अन्ता इस्तराव ग्रंथी नहीं है एंडोक्र गिलेंड कौन सी नहीं है कि देखो एड्रीनियल तो है पिट्यूट्री भी है थाइरोड फी यक्रत नहीं है यानि कि यह आपका सुद्धांसर हो जाएगा कि अब देखो आगी ज़रा ध्यान से कि नेक्स्ट कुश्चन को देखो अन्ता इस्तरावी ग्रंथियों को अन्य किस नाम से जाना जाता है मैंने आपको बताए था अंदेखो ए रही सिलाइड अन्ता इस्तरावी ग्रंथियों को और अन्य किस नाम से जाना जाता है देखो यहां पर देखो आप को कि अंतर इस्था विए गो上 को कहा ते ड़क्तलेसगिलेंड यानि की नली का विहीन गरन्थी तो इसका जबाब क्या हुगा अपका अइसका जबाब क्या हुगा मैं ना कि यानिक ड्क प्र शिय Ay no Pani B screening गरंथी यानिक डुक्त अ गालेस गिलेंड चलो अब नेक्स्ट कुस्टन देखो निमने लिखेत में से कौन एक ग्रंथी नहीं है बताओ कौन एक ग्रंथी नहीं है पता है आप एंडोक्राइन सिस्टम को पढ़ती हो आप इसको पढ़ते हो एंडोक्राइन सिस्टम को अंतहा इस्तरावी तंत्र को आप पढ़ती हो लेकिन आप ग्रण्थिंकbreaker नहीं पहचानबाते हों अचा मेनने आप चिक चार मैं इसी कोन ग्रण्थी नहीं हे भाई स्टोमर ग्रण्थि नहीं ही यह यांद इसा ही आंसर आप का उख सर जठर तो को कहा जाते है यह आप अंग्लेश में केतों इस्टुमक जर कैते हो इस अब को ऑलसम मेरी बात कि जिसे कहा जाते झातर ग्रणती ऑर इस जटर ग्रणती को आप क्या ग्येस ट्रिक ग Hilli इसे ही कहते हूँ में गेस ट्रिक गिलेंड इसे कहते हुLES जठर ग्रंथी जठर में पाई जाती जठर ग्रंथी जठर अपने आप में ग्रंथी नहीं है समझी मेरी बात जठर अपने आप में ग्रंथी नहीं है तो आपको सुद्धा अंसर क्यों को जठर ग्रंथी अच्छा इसे जठर ग्रंथी सी क्या निकलता है मुझे जठरबस निकलता है आप देख़ भाई इस तक ढूसमें क्या क्या पाए जाता इसमें पाए जाता है इसमें पाए जाता HCL Hydro Chloric Acid Pepsin Renin और SEL यह तीन इसमें मौजूद होते हैं अंसर क्या होगा इसका जठर यानिकी स्टुमक कि मानोग शरीर की किस ग्रंती को मास्टर ग्रंती कहा जाता बताओ मास्टर गंती किसे कहा जाता है देखो मानोग शरीर की जो मास्टर ग्रंती है वह है कलाती कि प्यूस ग्रंथी यानिकी पिट्यूट्री ग्लेंड लेकिन अच्छा मास्टर ओफ मास्टर किसे कहा जाता है मास्टर ओफ मास्टर किसे कहा जाता है और उसी को कहा जाता सूपर मास्टर क्या कहा जाता है मास्टर ओफ मास्टर या फर सुपर मास्टर कहा जाता है हाई पू थेले मस्कू किसे कहा जाता है हाई पू थेले मस्कू कहा जाता है है अजने नेक्स्ट कुस्चन मनुष्य के सरीर की सबसे छोटी ग्रंती है अब देखो मैं यहाँ पर आपको चार तरीके के कुश्चन बताऊंगा मैं ने पछली क्लास में भी बताए थे साइद मैं आपसे चार तरीके के कुश्चन बताऊँगा मैंने आपसे कहा smallest endocrine gland कौन सी होती है यानि कि सबसे छोटी अंता इस्तरावी गरंथी सबसे छोटी अंता इस्तरावी गरंथी फिर मैंने आपको दूसरा कुश्चन दिया smallest अभी चलो endocrine gland के बारे मैं बात कर लेते smallest अटाव लार्जेस्ट की बात कर लेते मैंने का largest क्या कहा largest endocrine gland कौन सी होती है जवाब देते हैं चला साथ मैं यानि कि सबसे बड़ी अंता इस्तरावी ग्रंथी कौन सी होती है फिर मैंने आप से कहा smallest एग्जो क्राइन ग्लेंड कौन सी होती है एग्जो क्राइन ग्लेंड कौन सी होती है यानि कि सबसे छोटी बही इस्तरावी ग्रंथी सबसे छोटी बही इस्तरावी ग्रंथी सबसे छोटी बही इस्तरावी ग्रंथी फिर मैंने आपसे कहा यहाँ पर लेख देता हूँ लार्जेस्ट एग्जो क्राइन ग्लेंड कौन सी होती है यानि कि सबसे बढ़ी बही इस्तरावी ग्रंथी इस्तरावी देखना ज़रा ध्यान से एस्मोलेस्ट एंडूक्रैन ग्लेंड इसमें आपका पहला आंसर होगा पी ट्यूट्री ग्लेंड हमी से याद रखना इसमें आपका फस्ट आंसर क्या होगा पुट्यूट्री ग्लेंड नहीं सोरी यह आपका आपका सेकंड आंसर होगा पिट्यूट्री ग्लेंड later pitutri glandton डाझए संगे मेरी वाथ यूश ग्रन्थी तो अब आप इस कुष्चन को देखों मनस्य के सरीड की सबसे छोटी ग्रंथी है है यहाँ पर पीनियल बॉडी ग्रियाणड नहीं है तो फिर अंसर क्या करोगे inhale पिटीट्री क्या ड़ीन्द अब देखो अच्छा अच्छा लार्जेस्ट एंडो क्रान ग्लेंड कोसे हुती है सबसे वड़ी अन्ताइब ग्रंथी क्थाइड ङलेंड कूं से था एग्सु पốn लेंड संसे छोटी बही स्थराविंगरन्थी पिर सग 93 reh leon 30aph और इस्ती पीर से ग्लैंड को आप कहते ही लग क्राइमर ग्लेंड जह केका तो लुड क्षालिक क्रायमल ग्रण थी कया टुद सबसे बड़ी बही इस्त्रावी ग्रंथी आंसर करोगे लिवर यक्रत यह सबसे बड़ी बही इस्त्रावी ग्रंथी होती है तो आप इसका स्क्रीन सोट ले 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 ना यह आपके बहुत काम आने वाला है है न आप इसका स्क्रीन सोट ले लीजिएगा बहुत काम आने वाला ह अब देखो next question मानो शरीर की सबसे महत्तपूर ग्रंती ये तो गजबी काम कर दिया भाई महत्तपूर पूछ लिया अब ऐसे केसे बता पाएंगे सर महत्तपूर कौन है देखो पिट्यूटरी ग्रंती कुल कितनी होती है और इन नौ में से यह जब पिट्यूटरी ग्रंड है ना यह पिट्यूटरी ग्रंड इन साथ को कंट्रोल करती है देखो करते हैं यह अत्तपूर्थ टीण होंगे पिट्यूटरी ग्लेंड इसलीए तो इस पिट्यूटर्ण अपने मास्टर कहा मास्टर ग्लेंड अब होता क्या क्या है यह कंट्रोल किसी नहीं करती है खुद को और हैकुर अत्यमेंस को are हाइपो थेलिमस कंट्रोल करता है इसको इसी लिस हाइपो थेलिमस को कहा जाता है मास्टर ओफ मास्टर कहा जाता है है तो फिर सबसे महतपूर ग्रंती कौन से होती है क्यों आ प्रीट्रेण होगी ना काशियो की प्रीट्रेण समझ गए मेरी बात है है कि भीट्री ग्लेंट सबसे महतफूर ग्रंती होगी मेरे ख्याल से यहां तक कि आपको एक बास मस्वेम आ गई होगी है ना अब देखो भाई आप ए विधर के बैस को पर्चीस कर सकते हो यह कॉंस्टीवल का वेच पर सो ही आपका स्टार्ट हुगा है देख सकतो ही आपर मैंने मेंसन किया हुगा है यह है पता जाहां खेर आपको पर्चेस करने के लिए आपको वाई 791 कोड का इस्तिमाल करना है बस और कुछ भी नहीं करना है अप सरक कैसे पर्चेस करें तो मैं नहीं को बता देता हूं कैसे कहरें यह कोई बड़ी बात थोड़ी है आप सीद्दा कुरॉ म को खोल सकते हूं यदि चाहो तो मैं आपको सामने करूम खोले आपको यह चीज़ बता देता हूं देखना यह मैंने खूल अग गूगल करूंग अब मैंने कुछ नहीं किया मैंने लखा MP अड़ा बैचेस MP अड़ा 247 लिखो एक 247 बैचेस अब आप करो इसको सर्च यह आपको इहां पर मिल जाए यह आगए सारे के सारे बैच देखो यह आगए बैच MP महाप्यक आ गया MP प्लस कॉंस्टेवल आ गया MP एसबी का फाउंडीशन बैच है खाखी 2.0 MP प्लस SI Online Live वेच है MP एसबी गुरफ 4 इस्ट्रेणोग्राफर का वेच है तो आप इसको बैच को पर्चेस कर सकते हो पर्चेस करोगे तो बस आपको वाई 1790 कोड का इस्तिमाल करना है आपको आपकी भी में डिस्काउंट मिल जाएगा बाकी मिलते हैं कल और कल भी हम इस एंडोक्राइज सिस्टम के दूसरे भाग को हल करेंगे तब तक के लिए राधे राधे राम राम